prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Kalyan police ने एक बड़े ही जालसाजी के मामले को उजागर किया है, जिसमें 7 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनमें से 3 महिलाएं हैं और 4 पुरुष हैं। कल्याण के बाजार पेठ में रोलिंग स्कीम के नाम पर लोगों को लोन देना, पैसे इन्वेस्ट करना और डबल करके देने के नाम पर लोग जालसाजी के शिकार हो गए हैं। आपको बता दें, कोरोना महामारी के दौरान मुख्य आरोपी प्रशांत कांबले की मौत हो गई, जो इस कंपनी को चलाया करता था। उसके बाद ये कंपनी चलाना बड़ा ही मुश्किल हो गया। जो लोग इस कंपनी में पैसे लगाए थे, करीब 35 से 29 लोगों ने इस जालसाजी की शिकायत पुलिस में की। शिकायत के बाद जालसाजी के आरोप में पुलिस ने 3 महिला और 4 पुरुषों को गिरफ्तार किया है। इनके नाम है हेमलता महादेव कांबले 51 वर्ष, सुप्रिया वसंत 33 वर्ष, तन्मय विवेक देशमुख 27 वर्ष, वृशाली विनायक पवार 29 वर्ष, अभिजीत जयवंत गुरवा 34 वर्ष, राहुल सुरेश कोलगे 21 वर्ष, मितेश प्रकाश कांबले 29 वर्ष है। पुलिस ने इनके पास से 4 करोड़ की प्रॉपर्टी भी जब्त की है और जो इन्वेस्ट का मामला है वो करीब 6 करोड़ रुपए तक का बताया जा रहा है। पुलिस बड़ी ही बारीकी के साथ इस मामले की जांच में जुटी हुई है और पुलिस ने इस पूरे मामले में क्या पूरी जानकारी दी है, सुनिए।
प्रशांत महादेव कांबळे नामक एक युवक था जो बाजारपेठ पुलिस स्टेशन में एक रोलिंग स्कीम नामक स्कीम चलाता था और उसमें बहुत सारे लोगों से उसने पैसे इकट्ठा करके उसमें इन्वेस्ट किए थे। ये खुद लोगों को पर्सनल लोन करा के देता था। अलग अलग 3 से 4 बैंक में लोगों के अलग अलग पर्सनल लोन होते थे, उसमें से 75% अमाउंट ये खुद के रोलिंग स्कीम में लेता था और उस पर हर महीने 1 टका ब्याज और उसका जो EMI है वो भी वो खुद भरता था। बाद में कोरोना के दरमियान उसका मृत्यु हो गया और ये पूरा जो स्कीम है वो गड़बड़ हो गई, उसमें हफ्ता भरना और उसमें ब्याज देना ये सब बंद हो गया। इसके बाद हमारे पास तकरीबन 39 लोग अलग अलग टाइम पे आए, उनके अपनी फरियाद दाखिल कर दी है। उसमें से टोटल 6 करोड़ 70 लाख तक इन्वेस्टमेंट इसमें की है। और गुना दाखिल करने के बाद हमारे सीनियर PI और क्राइम PI इन्होंने तपास करके अब तक 7 आरोपियों को अरेस्ट किया है और 4 करोड़ तक की जो प्रॉपर्टी है वो सीज की है। आरोपियों को 15 तारीख तक की PCR मिली है। उसमें और किस लोगों का कौन कौन शामिल है या किस लोगों का इसमें कुछ आता है, इसके बारे में पुलिस तपास कर रही है।